हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और आज जो है एक प्लान मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ जिसका एरिया है 5000 स्क्वायर फीट का इसका एरिया है। एंड ये जो प्लान है बेसिकली uttrakhand देहरादून का है। और इसमें बेसिकली क्लाइंट की रिक्वायरमेंट जो थी वो ये थी कि इसमें हमें जो 5000 स्क्वायर फीट है उसका लगभग 50% एरिया हमें कवर करना है, 50% एरिया हमें छोड़ना है। और आपका जो एंट्री है वो एंट्री से वहाँ पर कम से कम पाँच से छः गाड़ियाँ वहाँ पर खड़ी हो जाएँ। और अगर गाड़ी एक के पीछे खड़ी भी हो तो उसे अगर टर्न करना हो तो वो 360 डिग्री जो है वो घूम जाए वहीं से ही, पीछे करके जो है गाड़ी को ना लाना हो। तो ये क्लाइंट की रिक्वायरमेंट थी। तो अब जैसे कि अभी फोटो में देख रहे हैं तो ये सैटेलाइट इमेज है इस प्लॉट की। और देखिए इस प्लॉट की जो प्लानिंग है वो खास इसलिए है क्योंकि ये जो प्लॉट है ये Pocket plot है। और Pocket plot जिसको नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ। तो जैसे कि अभी सैटेलाइट इमेज में भी देख रहे हैं तो इसमें देखिए रोड जो आ रही है एक तरफ से आ रही है, और जैसे पॉकेट होती है ना आपका फ्रंट जो होता है वो काफी कम आपका चौड़ा होता है और आग, और बाकी अंदर जो गहराई की तरफ काफी ज्यादा होता है। तो इस तरीके के जितने भी प्लॉट होते हैं इनको हम Pocket plot बोलते हैं। एंड इसमें होता यह है कि फ्रंट आपका जो है लिमिटेड होता है रोड से अंदर जा करके, और अंदर जो है गहराई बहुत ज्यादा होती है एज अ पॉकेट। और ऐसे प्लॉट्स में ventilation निकालना बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लिकेशन वाली बात होती है। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अब देखिए जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें कि ये जो है ये एंट्री है, ठीक है। अब एंट्री है तो जाहिर सी बात है कि ये जो रोड वाला सेक्शन है सिर्फ ये है, बाकी यहाँ पे कोई रोड नहीं है, बाकी चा, चारों तीनों तरफ से जो है आपका क्लोज है। तो ऐसे जो प्लॉट में जो घर बनते हैं इनमें फ्रंट एलिवेशन की इतनी इंपॉर्टेंस नहीं होती, तो इतना ज्यादा जो है आपको एक्सपेंड जो है वो फ्रंट एलिवेशन में नहीं करना चाहिए अगर आप Pocket plot ले रहे हैं तो। और जो दूसरा जो सबसे मेन चैलेंज रहता है ventilation का रहता है, इसलिए Pocket plot आपको जो है काफी सस्ते प्राइजेस पे मिलते हैं। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं इसकी प्लानिंग के बारे में। तो देखिए इसमें 15 फीट का जो है मेन गेट इसमें प्रोवाइड कर रखा है। एंड इसमें फिर गाड़ियों की यहाँ पे पार्किंग, जैसे कि क्लाइंट की नीड थी कि आपके फाइव टू सिक्स गाड़ियों की यहाँ पर जो है पार्किंग रहनी चाहिए। Then फिर बढ़ते हैं हम आगे की तरफ। तो आप देख सकते हैं कि इसमें सबसे पहले तो एंट्रेंस और फॉयर एरिया आ गया यहाँ पर। यहाँ से आपकी जो है स्टेयर्स की हेल्प से जो है यहाँ से एंट्री होगी। और फिर उसके बाद जो है यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पे शू रैक के लिए भी जो है एक प्रोविजन यहाँ पे जो है छोड़ रखा है और सेम यहाँ पर जो है आपकी विंडो यहाँ पर प्रोवाइड कर दी। Then फिर यहाँ से एंट्री अंदर करने के साथ साथ ही जो है यहाँ पर आपका जो है लिविंग डाइनिंग एरिया है। अब दोस्तों इसमें एक खास रिक्वायरमेंट मैं आपको बताता हूँ जो कि थी क्लाइंट की। बेसिकली जो क्लाइंट थे वो आपका जो ग्राउंड फ्लोर वाला पोर्शन है वो उनको अपने रहने के लिए बनाना था, और वो जो टॉप फ्लोर वाला जो पोर्शन है इसके ऊपर जो फर्स्ट फ्लोर जो बनेगा वो उनको कंप्लीटली अपने ऑफिस के लिए पूरे एरिया को यूज करना था। तो ऐसे में जो सबसे ज्यादा और सबसे इंपॉर्टेंट चैलेंज आ रहा था, सबसे पहले तो ये कि उनको डुप्लेक्स डिजाइन बनाना था पहली चीज, और दूसरी चीज ये कि आपका जो लिफ्ट वाला पोर्शन है वो लिफ्ट वाला पोर्शन इस तरीके से रहे कि वो भी यूज़ कर सकें और जो उनके यहाँ जो क्लाइंट आए ऑफिस में टॉप पे जाने के लिए वो भी यूज़ कर सकें। प्लस जो स्टेयर्स हैं वो भी अगर हम दो स्टेयर्स देंगे अंदर और बाहर अलग अलग तो वो भी जो है आपका जो स्पेस है वो काफ़ी ज़्यादा कंज्यूम करेगा, क्योंकि घुमा फिरा के फिफ्टी परसेंट ही हमें जो दिया था तो लगभग ढाई हज़ार स्क्वायर फीट का ही जो है हमारे पास एरिया था जिसमें कि हमें वर्क करना था। बाकी ग्रीनरी और बैक साइड पे जो है हमें एक लॉन एरिया छोड़ना था, तो वो सारी चीज़ें जो थी इसमें छोड़ रखी थी। तो अभी इसमें देखिए सबसे पहले ये हमने जो है यहाँ पे फ्रंट में जो है स्टेयर्स यहाँ पर जो है दे दी है। तो अब इसमें क्या है कि अगर कोई क्लाइंट आएगा तो उसको घर में एंट्री नहीं होगी उसकी, तो वो डायरेक्टली जो है यहीं से ही जो है आपका एंट्री करेगा और यहीं से स्टेयर्स चढ़ के जो है वो फर्स्ट फ्लोर के ऑफिस पे जा सकता है या फिर लिफ्ट के साथ भी जा सकता है। फिर सेम आपका जो है अगर फर्स्ट फ्लोर पे जाना है तो यहाँ से एक एरिया, एक डोर एक छोड़ रखा है, तो यहाँ से जो भी बंदा घर पे रहेगा वो यहाँ से भी एक्सेस कर सकता है। और जब डुप्लेक्स के लिए जब अंदर वाला जब फर्स्ट फ्लोर जब बनेगा तो बीच में से कटिंग करके उसको डुप्लेक्स वाला फील हम दे सकते हैं। और अब इसमें क्या है कि लिफ्ट दोनों ही जो है वो एक्सेस कर सकते हैं, स्टेयर्स भी दोनों ही एक्सेस कर सकते हैं। और इसके अगर अपोजिट बात करें, अगर हम अंदर स्टेयर्स देते हैं तो स्टेयर्स जो है वो और ज़्यादा स्पेस कंज्यूम करती। तो ये कुछ पॉइंट्स होते हैं और जो चैलेंजेस होते हैं जिसको कि आपको पूरा करना होता है एज अ क्लाइंट के पॉइंट ऑफ व्यू से। फिर दोस्तों हम बात करते हैं स्मॉल गार्डन की। तो आप देख सकते हैं कि फ्रंट में एक छोटा सा स्मॉल गार्डन दे रखा है और ये जो गार्डन यहाँ पर दे रखा है बेसिकली इसमें इस चीज़ का ध्यान रखा हुआ है कि यहाँ पर जो बेडरूम यहाँ पर हमने दे रखा है, यहाँ पर जो बेडरूम आप देख रहे हैं तो जिसका साइज है sixteen feet nine inches by thirteen feet ten inches का, तो यहाँ से विंडो से गार्डन का व्यू भी जो है बंदा एंजॉय कर सके। देन फिर उसके बाद हम बात करते हैं इसके साथ में अटैच टॉयलेट यहाँ पर दे रखा है जिसका साइज है five feet by eight feet का और इसमें आपका टॉयलेट सीट और जो आपका वॉशिंग का जो एरिया है उसको अलग से सेपरेट करा हुआ है। और इसके बैक साइड में ही जो है एक ओटीएस दे रखा है जो कि आपका इस टॉयलेट के लिए ventilation के लिए भी काम कर रहा है। और इसके जो साथ वाला जो बेडरूम है जिसका साइज है sixteen feet nine inches by twelve feet nine inches का, तो उसके लिए भी जो है ये प्रॉपर ओटीएस जो है वो काम कर रहा है। और दोस्तों जैसे कि क्लाइंट की रिक्वायरमेंट थी कि जो घर है वो पूरी तरीके से स्पेशियस बनना चाहिए एंड आपका एयर ही बनना चाहिए और गार्डन का व्यू जो है वो हर तरीके से आना चाहिए। और फिर हम बात करते हैं लिविंग डाइनिंग एरिया के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिविंग डाइनिंग एरिया को, तो ये जो है स्पेस है जिसका साइज है वो thirteen feet three inches by twenty six feet five inches का स्पेस छोड़ रखा है। और यहाँ पर जो है एक indoor lawn छोड़ रखा है जो कि ऊपर से ओटीएस का भी काम करेगा और आपका यहाँ से जो लॉन वाला व्यू भी जो है वो नजर आएगा। फिर दोस्तों बात करते हैं हम किचन के बारे में। तो किचन आप देख सकते हैं इसमें किचन का साइज है twelve feet ten inches by और बेसिकली पूरा एरिया जो है twenty two feet five inches का छोड़ रखा है, जिसमें कि आपका अलग से ब्रेकफास्ट टेबल आ गई, यहाँ पर आपकी डाइनिंग एरिया आ गया एंड फिर यहाँ पे एक हैंड वॉश के लिए आ गया। प्लस इसके साथ जो किचन है सामने आपकी क्रॉकरी यूनिट जो है वो प्रोवाइड करी हुई है और यहाँ से एक डोर दे रखा है। बेसिकली ये आपका वॉश और यूटिलिटी एरिया है। तो यहाँ पर क्या है कि एक अलग से जो है एक शेल्फ बन सकती है जिसमें कि झूठे गंदे जितने बर्तन है वो यहाँ पर भी जो है रखने का प्रोविजन हम दे सकते हैं और आपकी जो किचन है कंप्लीटली साफ सुथरी रहेगी। और इसके साथ ही यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रेफ्रिजरेटर का भी जो है एरिया छोड़ रखा। फिर दोस्तों हमने इस बेडरूम के बारे में तो ऑलरेडी बात कर ही दी थी। Then अब हम बात करते हैं इसमें इस मास्टर बेडरूम के बारे में। तो मास्टर बेडरूम आप देख सकते हैं कि दोनों ही मास्टर बेडरूम से जो बैक का जो लॉन है उसका जो व्यू है वो यहाँ पर दे रखा है और वहां से जाने का जो डोर भी यहाँ पर दे रखा है। तो यहाँ पर ये विंडो प्रोवाइड करी हुई है। Then फिर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपके बेड आ गए और उसके साथ में वार्डरोब और ड्रेसिंग यहाँ पर दे दी है। और ये वॉक इन आपकी ड्रेसिंग आ गई और टॉयलेट आपका same seven feet by seven feet का आ गया। एग्जैक्टली सेम यहाँ पे जो है आपका ग्लास का पार्टीशन देखिए यहाँ पे ओटीएस का प्रोविजन रखा हुआ है। फिर ऐसे ही सेम यहाँ पर हमने जो है सेम टॉयलेट बन गया और बेडरूम का भी जो साइज है वो भी जो है ऑलमोस्ट सेम ही है। और दोनों के आपके बीच में अगर आप देखेंगे तो एक वाटर बॉडी क्रिएट करी हुई है। बेसिकली इसमें क्या है कि कंप्लीट जो है यहाँ पे एक स्लाइडिंग डोर लगा दिया है। तो स्लाइडिंग डोर से जो व्यू है वो कंप्लीटली नजर आएगा। तो यहाँ पे अगर कोई बंदा ब्रेकफास्ट करेगा यहाँ पर या फिर इसके सामने डाइनिंग कोई बैठेगा तो यहाँ से कंप्लीटली बाहर का जो व्यू है वो एंजॉय कर सकते हैं। एंड यहाँ पर कंप्लीटली लैंडस्केपिंग करी हुई है, जो आप कंप्लीट ये जो एरिया देख सकते हैं यहाँ पर। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि Pocket plot को प्लान करना काफ़ी चैलेंजिंग रहता है, लेकिन आप अच्छी प्लानिंग के स्किल के थ्रू जो है और प्रॉपर ventilation का ध्यान रखते हुए, एयर सर्कुलेशन का ध्यान रखते हुए और सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वह क्लाइंट की रिक्वायरमेंट, तो उनका ध्यान रखते हुए आप एक अच्छी प्लानिंग इस तरीके से कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि ये जो प्लानिंग आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक करिएगा। और बहुत सारी ऐसी छोटी छोटी videos होती है जो कि मैं यूट्यूब पे नहीं डाल पाता तो मैं इंस्टाग्राम पे डालता हूँ, तो वहाँ पर भी जाकर के भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।